हाँ भाई आ गए सोशल के एक दिन पहले। <laughs> ठीक है, तो इस क्विक वीडियो के अंदर मैं तुमको बताने वाला हूं कि आज के जो आखिरी दिन, ये जो तुम्हारे पास में तेरह तारीख का जो आखिरी दिन बचा है, इसके अंदर तुमको क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है। ठीक है, अगर तुम ये चीजें करते हो करते हो तो तुम्हारे लिए काफी ज्यादा गंदी वाली गलती हो सकती है। ठीक है, तो वो चीज हमको नहीं करनी। वीडियो जल्दी से स्टार्ट करेंगे, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। उसके पहले तुम लोगों को कुछ चीजें बता दूं। ठीक है, हमको भाई बहुत ही बढ़िया यार, बहुत ही शानदार। ठीक है, हम तीन लाख फटाफट हिट करने वाले हैं, मैं बहुत एक्साइटेड उसके लिए। दूसरी चीज, Padhle Tenthies के ऊपर देखो तुमको भरभर कंटेंट देखने को मिलेगा। Playlist वाले सेक्शन पे जाना, यहां पर मैंने एक Playlist बना रखी है social science class ten last minute preparation. इस Playlist के अंदर तुमको सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, जितना भी social science से रिलेटेड कंटेंट आया वो मिल जाएगा। प्लस साथ में आज के दिन, प्रोबेबली ये वीडियो उसके पहले जा रहा है बाद में जा रहा है पता नहीं, पर आज के दिन शाम को छह बजे एक ऐसा सेशन आने वाला है जिसमें हम एक घंटे के अंदर पूरा social science रिवाइज कर लेंगे। जो पढ़ले के वन पेज नोट्स हैं उनके थ्रू हम पूरा social science रिवाइज कर लेंगे। देखना इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इससे तुम्हारा रिकॉल बहुत तगड़ा होगा। और मैं लंबी मैराथन आज नहीं लूंगा, बिल्कुल विश्वास नहीं रखता हूं कि आखिरी दिन लंबी मैराथन लूं, क्योंकि उससे तुम्हें सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं मिलेगा। और जब तक तुम कोई भी देख लो, कितनी मैराथन देख लो, पर आखिरी के दिन अगर मान लो तुम्हारी खुद की सेल्फ स्टडी ने, तुम खुद किताब से पढ़ नहीं रहे हो और खुद, खुद आंसर लिख के देख नहीं रहे हो, तो वो प्रिपरेशन किसी काम की नहीं है। ठीक है, सिर्फ देख देख के कुछ नहीं होगा। पर हाँ, ये जरूर चीज है कि एक घंटे के अंदर हम पूरा रिवाइज जरूर कर लेंगे, जिससे तुम्हारा रिकॉल बैठ जाए। रिकॉल बैठने का मतलब क्या है कि भाई तुमको लास्ट टाइम पे ये समझ में आ जाए कि हाँ, जैसे तुम आंसर लिख रहे हो तो तुम्हें ये इस मैराथन के थ्रू जो बाकी मैराथन की हुई है, ये मैराथन नहीं वैसे छोटा सा लाइव सेशन है, पर ऐसे सेशन के थ्रू तुमको याद रहे कि अच्छा हाँ यार प्रणय भैया ने ये बोला था, यहाँ पे ये बोला था, यहाँ पे बोला था। तो जब तुम आज ये सेशन देख रहे होगे ना, तुमको मैक्सिमम चीजें ऐसी लगेंगी कि हाँ भैया ये तो हमको आता है, ये तो आता है, ये बार बार के बता रहे हो, ये तो आता है। तुमको ऐसा लगेगा भैया एक ही चीज बार बार बता रहे हो, पर तुमको लास्ट में रियलाइज होगा कि जब ये ऐसा होगा ना कि हाँ भैया हम, तो आप, हमको तो ये आता है, जो आप पढ़ा रहे हो हमको तो आता है, पर इससे होगा ये कि तुम्हारा कॉन्फिडेंस बहुत खतरनाक लेवल पर डेवलप होगा। मतलब जब तुमको रियलाइज होगा ना कि भाई जो तुम देख रहे हो तुमको ऑलरेडी समझ में आ रहा है, तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस एकदम आग हो जाएगा। ठीक है, और दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन आज ही तीन बजे करेंगे हम, छोटा सा भी दस पंद्रह मिनट का, पंद्रह बीस मिनट का सेशन होगा। इसके अंदर हम सारी जो history की इंपॉर्टेंट डेट्स है वो एक वीडियो के अंदर कवर कर लेंगे। अब ये भी डेट्स का सेशन क्यों किया जा रहा है, डायरेक्ट पीडीएफ भी मिल सकती है, पीडीएफ तो तुमको मिल ही जाएगी, पर यह सेशन करना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इससे अगेन रिकॉल डेवलप होगा। ठीक है, तुम खुद रीड करोगे तो तुम पचास डेट देख लोगे, ठीक है, तुमने बहुत सारी चीजें रीड कर रखी है, पर जो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होगा वो ये होगा कि तुमने ये चीज देखी है सामने। ठीक है, कोई तुमको बोल रहा है कि भैया उन्नीस सौ सत्रह में ये हुआ था, उन्नीस सौ अठारह में ये हुआ था, तो उसके जो एक्शंस है, उसने उस टाइम पे क्या बात की, कौन सा टॉपिक छेड़ा, कौन सी मस्ती की, उससे तुमको चीजें ना रिलेट होंगी। और एग्जाम में अगर तुम कुछ भूल जाओगे तो तुमको ये चीजों से तुम आंसर डिराइव कर सकते हो कहीं से भी। ठीक है, तो इसलिए दोनों सेशंस बहुत इंपॉर्टेंट वाले। सिर्फ आज सिर्फ ये दो लाइव सेशन होंगे, ज्यादा लंबे नहीं होंगे, मुश्किल से एक डेढ़ घंटे में हम आज का पूरा समाप्त कर लेंगे। पर आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है कि भैया हमको क्या गलतियां नहीं करनी है आज के दिन, ठीक है। तो सबसे पहली चीज, तो आज एक और वीडियो आने वाला है प्रेजेंटेशन के ऊपर, ठीक है, तो वो वीडियो जरूर देखना, वो भी 10-15 मिनट का वीडियो होगा मात्र, पर उस प्रेजेंटेशन के वीडियो से तुम्हारे 5 से 6 नंबर पक्के पक्के बढ़ जाएंगे। कैसे बढ़ जाएंगे? क्योंकि जो आंसर तुमको नहीं आता वो भी मैंने तुमको लिखना सिखाया कि इसको ऐसे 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 लिख दोगे तो नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। प्लस जो आंसर तुमको आता है उसमें तुम कैसे मेक श्योर करो कि तुम्हें 2 नंबर नहीं मिले 3 में से, तुमको पूरे 3 में से 3 मिले, ठीक है। कैसे तुम्हारी छोटी छोटी गलतियां चेक करने वाला अवॉइड कर दे, अनदेखा कर दे उनको, तो वो ट्रिक कैसे खेलनी है, वो आंसर को अपना बेचना कैसे है, वो आंसर इतनी सुंदर तरीके से कैसे लिखना है कि आखिर में तुम पे कोई सवाल ना उठाए, वो चीजें मैं उस वीडियो के अंदर कवर करूंगा। पर आज फटाफट 5 मिस्टेक्स देख लेते हैं कि क्या क्या नहीं करनी है। सबसे पहली चीज भाई, आज एनसीईआरटी रीड करने मत जाना। तुम सोचो कि आज तो पूरे एनसीईआरटी रीड करके बताएगा तेरा भाई, तो पूरी एनसीईआरटी आज रीड करके नहीं बताना किसी को, ठीक है। तो ये चीज मत करना। हाँ, तुम क्या कर सकते हो, तुम आज नोट्स में से रिवाइज कर सकते हो, या एनसीईआरटी में अगर तुमने कुछ पुताई कर रखी हो तो वो कर सकते हो पुताई, ठीक है, मतलब जो तुमने हाईलाइट कर रखा हो वो, या फिर सबसे बेस्ट है कि तुम जो पढ़ ले के वन पेज नोट्स मिल जाएंगे ना तुमको, वो रिवाइज कर सकते हो। अगर तुम्हारे पास में खुद के नोट्स हैं तो वेल एंड गुड, इससे अच्छा और कुछ नहीं है, ठीक है। पर अगर ये तुम्हारे पास में इतने तगड़े नहीं है तो तुम ये वन पेज नोट्स यूज कर सकते हो, एक पेज के अंदर तुम्हारा पूरा चैप्टर समराइज कर दिया गया। तो ये चीज अगर तुम चाहो तो बिल्कुल रात को सोने से पहले भी घोट के पी सकते हो, या फिर कल सुबह मैं वैसे रिकमेंड नहीं करता हूं पढ़ना, पर मुझे पता है, देखो सब लोग रिकमेंड नहीं करते, पर सबको पता है कि आखिर में पढ़ेंगे तो सही हम, ठीक है। कोई भी ऐसा नहीं होता कि सुबह 6 बजे उठे, 7 बजे तक थोड़ी एक्सरसाइज करें, मेडिटेशन करें, एग्जाम देने चले जाए। ये प्रैक्टिकल बात नहीं है, ठीक है। ये बस सुनने में अच्छा लगता है और करने में भी बहुत अच्छा है, पर मुझे पता है, मैं तुम्हारी भावना समझता हूं कि तुम कल भी पढ़ोगे, तुम में से 90% जनता कल पढ़ेगी, ठीक है। तो <laughs> क्योंकि भी फटी रहती है ना जब, तब हम किसी के नहीं सुनते हैं, तब बस अंदर से एक आवाज आती है कि जितना पढ़ सको उतना पढ़ लो, ठीक है। तो अगर बाय चांस तुम कल पढ़ने वाले हो, जो कि रिकमेंडेड नहीं है, पर फिर भी अगर तुम कर रहे हो, तो तुम ये चीज उस, उस टाइम पे फॉलो कर सकते हो, इससे तुम्हारा रिवीजन बढ़िया हो जाएगा। दूसरा, spending a lot of time in maps, ठीक है। आज के दिन अगर तुमको मैप्स नहीं आते हैं तो जो Padhle Tenthies पे हमने ये सेशन करा रखा है मैप्स वाला, ठीक है, कहां गया ये मैप्स वाला जो पूरा मैराथन है, मात्र 28 मिनट के, इसको 2x पे देख लोगे तो 15 मिनट में काम हो जाएगा। इसके अंदर सारे मैप्स के क्वेश्चंस कवर्ड हैं, तो इसको पक्के से देख लेना। ये जो 4 घंटे के मैराथन है, इसमें मैंने पूरा सारे चैप्टर्स एक साथ रिवाइज करा रखे हैं, तो इसमें भी तुमको नीचे बच्चों के टाइम स्टैम्प्स मिल जाएंगे कॉमेंट्स के अंदर, तो तुमको जो पर्टिकुलर चैप्टर नहीं आ रहा है वहां वहां पे टाइम स्टैम्प जाके ये सेशन देख सकते हो, ठीक है। साथ में ये पीवाईक्यूज का सेशन क्या हुआ है, तो पीवाईक्यूज पे ध्यान देना, ठीक है। चलो वापस से आ जाते हैं, ठीक है। तो आज तुमको एनसीईआरटी पे ध्यान नहीं देना, आज तुमको मेनली नोट्स पे ध्यान देना और पीवाईक्यूज पे ध्यान देना है, ठीक है। चलो तीसरा है नॉट चेकिंग पीवाईक्यूज। अगेन वही चीज है, ये चीज गलती से भी मत करना। पीवाईक्यूज फॉर श्योर तुमको आज के दिन करने ही करने हैं, सारे चैप्टर के पीवाईक्यूज तुमको करनी है। तुम्हारे पास में अगर ऑलरेडी है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो Padhle के Telegram चैनल के ऊपर डले हुए हैं, वहां पर जाकर देख लो, या फिर मैंने ये सेशन भी ले रखा है जिसके अंदर तुम्हें अगर कोई क्वेश्चन पर्टिकुलरली फंडा समझना याद करने का, तो इस सेशन के अंदर तुम वो समझ सकते हो, ठीक है। चलो, तो पीवाईक्यूज तो करना ही करना है। चौथा, आज के दिन एनसीईआरटी क्वेश्चन जो है इंटेक्स्ट और बैक वाले, उन पे भी एक नजर डालनी ही डालनी है, ठीक है, एक नजर पक्की उन पर डालनी है। तुम याद तो इन चीजों को तो पक्का याद कर लो, इसको भले तुम ऐसे याद ना करो, पर तुमको पता चलेगा कि भाई 50-60% सेम टू सेम है या उससे भी ज्यादा, ठीक है। तो इसलिए फोकस इस पे करना सबसे ज्यादा याद करने पे। ये चीज एक बार देख लो कि अगर कुछ बहुत ही अनोखा सा क्वेश्चन है तो तुम उसको रीड करके समझ जाओ, क्योंकि अगर उससे रिलेटेड आता है तो तुम आंसर लिख पाओ उसका। तो अनोखी चीजें यहां पर देख लो, बाकी कॉमन सेंस वाली चीजें तो है ही है, ठीक है।
Last, not checking ROI. ROI क्या होता है भैया? आरओआई होता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। सिंपल, मैं भाई बहुत बिजनेस माइंडेड तुमको कुछ कुछ बातें सिखाता हूं जो कि लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। Return on, sorry, return on investment, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बहुत सिंपल सा है। इसका मतलब यह है कि मान लो, मान लो मेरे पास में पांच हजार रुपए हैं, ठीक है, ये अगर मैं कहीं इन्वेस्ट करता हूं और मुझे उससे रिटर्न मिलता है दस हजार रुपए का, तो मैं समझूंगा कि वाह भैया मेरा पैसा डबल हो गया। पर अगर मेरे पास में दो हजार रुपए हैं, दो हजार रुपए हैं, और अगर मैं वो किसी और जगह इन्वेस्टमेंट करता हूं और वहां से भी मुझे दस हजार रुपए मिल रहे हैं, तो तुम खुद बताओ मेरा आरओआई इन दोनों में से कहां पे ज्यादा है? मतलब मेरा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कहां पे ज्यादा है? ऑब्वियसली वाले पे ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यहां पर मैंने कम पैसा इन्वेस्ट किया पर मुझे आउटपुट बहुत तगड़ा मिला, ठीक है। तो हमको यही चीज का ध्यान रखना है कि हमको हमारा इन्वेस्टमेंट कम रखना है और उसके करस्पॉन्डिंग जो आउटपुट है वो बहुत तगड़ा रखना है। तो आज के दिन इस चीज का मेक श्योर करना है कि तुम जो भी काम करो उसका आरओआई बहुत तगड़ा हो। भाई तुम मैप्स में बैठ के छह छह घंटे ना लगाओ, क्योंकि मैप्स मात्र तुम्हारा तीन नंबर का आ रहा है। तो क्या ये सेंसिबल बात है कि हम तीन घंटे प्रैक्टिस करें और हमारा सिर्फ तीन नंबर आए? बिल्कुल सेंसिबल नहीं है, ठीक है। पर इसकी बजाय अगर तुम तीन घंटे पीवाईक्यू याद कर लेते हो तो तुम्हारे दस नंबर के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये आरओआई बेटर होना। तो वो चीज करो जिससे तुम्हारे ज्यादा नंबर बने। तुम्हें आज सिलेबस कंप्लीट अगर नहीं किया तुमने अभी तक, तो आज तुम्हारा ऑब्जेक्टिव सिलेबस कंप्लीट करना नहीं है, आज तुम्हारा ऑब्जेक्टिव ज्यादा से ज्यादा नंबर लाना है। फिर भले ही तुमको कोई चैप्टर समझ में ना आ रहा हो तो मत समझो, आज रट लो। मैं तुमको ये बोल रहा हूं कि भाई कुछ कुछ आंसर ऐसे ही समझ लो, पूरा चैप्टर मत समझने बैठो, सिर्फ पीवाईक्यू समझ लो कि इससे कहानी का कहना चाह रहा है, उसके अराउंड तुम आंसर लिख दोगे ना पेपर के अंदर तो भी तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। भले तुमको पांच में से पांच, चार में से चार नहीं मिले, पर कम से कम तुमको दो नंबर तो मिल जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा काम करो जिससे तुम्हारे नंबर कटे कम, ठीक है। अभी तुम उस चीज पे फोकस मत करो कि तुम्हें नंबर ज्यादा कैसे लाना है, अभी तुमको इस चीज पे फोकस करना है कि तुम्हारे नंबर कैसे कम कटें, ठीक है। अभी उल्टा सोचो, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग तुमको समझ में आ जाएगा कि तुमको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो दैट बीइंग सेड, इस छोटे से वीडियो में मैंने सारी चीजें डिस्कस कर ली। अच्छा, मेक श्योर कि तुम ये मैराथन तो डेफिनेटली देख लो। मैराथन तो नहीं, छोटा सा लाइव सेशन होगा, एक घंटे में मैं पूरा एसएसटी कराने का ट्राई करूंगा, थोड़ा हो सकता है पंद्रह मिनट ऊपर चला जाए, तो बिल्कुल भावुक मत हो जाना। और ये डेट्स वाला सेशन है, ये भी तुम्हारे लास्ट डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में ये तो हमारा प्यारा सा चैनल है ही जो कि बहुत तगड़ी स्पीड से ग्रो हो रहा है, तो इसको टचवुड हम और आगे लेके जाएंगे। तो दैट बीइंग सेड, हम लोग मिलते हैं छह बजे, और all the very best for social science. और प्रेजेंटेशन वाला वीडियो में आने वाला, तो उसको भी पक्के से देख लेना। तो that being said, thank you watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम। और बिल्कुल तोड़ फोड़ आग लगा देना, बिल्कुल डरना मत किसी से भी, हम बहुत ही खतरनाक आग लगाएंगे और बिल्कुल डरने वाले नहीं वाले हम किसी से, ठीक है। आराम से जाएंगे, चिल करके जाएंगे एकदम, और बिल्कुल ऐसे ब्रो कोड लगा के पेपर देंगे, ठीक है। तुम्हारा भाई बोल रहा है, तुम्हारा दोस्त बोल रहा है, अभी यहां पर कोई टीचर वीचर नहीं बोल रहा है कि बच्चों ऑल द बेस्ट, ठीक है, अपना बेस्ट देना, ठीक है, अपने आशीर्वाद लेके जाना सबका, बिल्कुल आशीर्वाद तो लेके जाना ही सही, वो तो नो डाउट, पर तुम लोगों को ऐश भी करनी है जीवन के अंदर, ठीक है। तो कल पेपर से आने के बाद में फुल टू ऐश करना, क्योंकि अब बस हिंदी का पेपर बच रहा होगा, बाकी सब हमने आग लगा दिया। तो दैट बीइंग सेड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।